जवाहर लाल नहरू विश्व विद्यालाई की दीवारों पर ब्राम्मर्ड विरोधी नारे लिखे जाने के मामले ने तूल पकड़ लिया है JNU में ब्राम्मर्ड भारत छोड़ो और अनिय नारे लिखे गए तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल होने के बाद विश्व विद्यालाई प्रशासन ने एक्शन लिया है कुलपती ने श्विकायस समीती से पूश्टाश करने और एक रिपोर्ट पेश करने के लिए कहा है पंजाब के जुलाल उध्याना में कोट कॉम्पलेक्स में हुए धमाके के मुख्या आरोपी आतंकी हर्पीस सिंग को एनाई एने कुवाला लंपोर से बापस भारत आते हुए दिली एरपोर्ट से ग्रफतार किया है आरोपी पर एनाई एन दस लाख रुपे का इनाम भी भूशित किया था आरोपी हर्पीस सिंग के खिलाफ गैर जमानती वारंट तक जारी है वहीं उसके खिलाफ लोकाउट सर्कुलर भी जारी किया जा चुका है परिश रावल को बलसाड में बंगालियों पर दिये विवाजित बयान के लिए माफी मांगनी पड़ी उन्होंने अपनी सफाई में कहा बंगालियों से उनका मतलब अवैद बंगला देशियों और रोहिंग्या से था अगर किसी को ठेस पहुंची है तो माफी मांगता हूँ पूर्व सांसद और एक्टर परिश रावल गुजराद विधान सभा चुनाओ में भार्टी जनता पार्टी के स्टार प्रचारक है बलसाड में उन्होंने कहा था कि गुजराद के लोग महगाई को तो वर्दाश्ट कर लेंगे लेकिन बंगला देशियों और रोहिंग्या को नहीं मध्यप्रदेश के जहानारा गाउं से कॉंग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा फिर से शुरू हो गई है जहुरान राहुल गानी के साथ अन्य कारी करता भी शामिल हुए मध्यप्रदेश में आज कॉंग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का दस्वा दिन है यह अपने 37 दिन 23 नवंबर को मध्यप्रदेश में दाखिल हुई वर्टलब है कि यात्रा राज्जी में 12 दिनों में 7 जिलों से होकर गुजड़ेगी बता दे उज्जैन में एक जनसभा को संबोधित करते हुए राहुल गानी ने भाजपा की सरकार पर जम कर निशाना साधा कानपुर की सीसमों विधान सभसीट से फरार समाजवादी पार्टी विधायक इर्फान सोलंकी और उनके भाई रिजवान सोलंकी ने कानपुर कमिशनर कैम्प कारियले के सामने सरेंडर कर दिया है इस दोरान विधाय का हसन रूमी और अमिताब बाजपी भी उनके साथ मौजूद रहे पिछले माईने एक भूमी विवाद में एक महीला को कथित रूप से परिशान करने और उसके घर में आग लगाने के आरूप में पुलिस ने उनकी खिलाफ मामलत दर्श किया था और वैं तब से फरार चल रहे थे